हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter solving simple problems based on quadratic equation of class tenth ICSE from Selina concise book exercise 6A का टेंथ सम। तो चलिए शुरू करते हैं। The denominator of a positive fraction is one more than twice the numerator. देख के जो आपको इक्वेशन लग रही है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रही होगी, बट हम इसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। एक बार सारी रीड कर लेते हैं। सबसे पहले, if the sum of the fraction and its reciprocal is 2.9, find the fraction. अब इसमें फ्रैक्शन वर्ड बार बार यूज हो रहा है, तो सबसे पहले आपको फ्रैक्शन का मीनिंग पता होना चाहिए। इस तरीके से अगर कोई नंबर एक्स ओवर वाई की फॉर्म में होता है तो ये हम क्या बोल देते हैं, ये एक फ्रैक्शन है। ठीक, फ्रैक्शन का मीनिंग क्लियर हो गया। अब न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर का भी पता होना चाहिए। जो ऊपर वाला होता है वो न्यूमरेटर, जो नीचे वाला वो डिनोमिनेटर। अब इसको समझना है हमने। The denominator of a positive fraction is one more than, denominator एक ज़्यादा है, मोर देन मतलब ज़्यादा है, बट किससे ज़्यादा है, then twice the numerator, numerator से डबल। तो ये न्यूमरेटर के साथ सारा कंपैरिजन किया गया है डिनोमिनेटर का। तो सबसे पहले हम न्यूमरेटर को लेट कर लेते हैं। मान लीजिए जो न्यूमरेटर है वो आपका कितना है, एक्स। अब हम न्यूमरेटर के बेसिस के ऊपर डिनोमिनेटर को बनाएंगे। हमें पता चल गया कि न्यूमरेटर कितना हमने ले लिया, एक्स ले लिया। अब डिनोमिनेटर को बनाओ। डिनोमिनेटर क्या बोल रहा है, denominator is one more than, one more than का मतलब कि इस तरीके से लिखेंगे वन मोर देन मतलब इसमें वन प्लस होएगा, किससे, more than twice the numerator. Twice का क्या मतलब होता है, दुगना। न्यूमरेटर कितना है, एक्स, ट्वाइस ऑफ कितना है numerator, twice of x plus one. इस तरीके से ये आपका बन गया डिनोमिनेटर। तो अब फ्रैक्शन क्या बन जाएगी, फ्रैक्शन में क्या होता है, न्यूमरेटर ओवर डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर हमारा कितना है, एक्स, और डिनोमिनेटर कितना आया है आपके पास, टू एक्स प्लस वन। ठीक है जी। अब इसमें एक रेसिप्रोकल की भी बात की गई है, तो रेसिप्रोकल का क्या मतलब होता है, उल्टा कर देना किसी को। जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाता है, जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर बन जाता है। ये चीज़ आ जाएगी। अब according to the given condition क्या बोला उसने, the sum of the fraction and its reciprocal, fraction और उसके रेसिप्रोकल का सम। तो सबसे पहले फ्रैक्शन है क्या हमारे पास, फ्रैक्शन है हमारे पास x by two x plus one, sum करना है मतलब plus, and its reciprocal, reciprocal मतलब two x plus one by x. ये कितना आ रहा है आपके पास, 2.9। अब आपको इसको एलसीएम लेके सॉल्व करना है। जब एलसीएम लोगे तो ये दोनों फैक्टर ही एलसीएम में आ जाएंगे। तो ये वाला फैक्टर इधर अवेलेबल है, एक्स नहीं है, ये दोनों हमने यहाँ पे लिखे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको इस तरीके से देखना है कि इसका एलसीएम लेके सॉल्व करके फर्दर आपको क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे आप इस तरीके से कर सकते हो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इधर मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये चीज़ आ जाएगी आपके पास। फर्दर एक्स स्क्वायर वाले को आपस में ऐड कर दो, इसको 2.9 को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, फिर एक साथ सारे इकट्ठे कर लो। इकट्ठे करने के बाद आपके पास ये चीज़ बन जाएगी, ठीक है। अब ये सम जो है वो पॉइंट्स में है और जो एक्स स्क्वायर वाली टर्म है वो नेगेटिव है। अगर हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो हम इसको पॉजिटिव बनाएंगे पहले, ठीक। पॉजिटिव बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको सबसे पहले पॉजिटिव बनाने के लिए हम लोग नेगेटिव को कॉमन निकाल लेंगे। अगर आप नेगेटिव को कॉमन निकाल लोगे तो अंदर क्या बच जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, जो टर्म पॉजिटिव है वो नेगेटिव हो जाएगी, ये जो नेगेटिव हमने कॉमन निकाला वो दूसरी साइड की जाके वैनिश हो जाएगा। अब ये सारा पॉइंट वाला है, तो अगर आप इसको कैलकुलेशन इजी करना चाहते हो तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे टेन के साथ। टेन के साथ क्यों किया, क्योंकि एक डिजिट छोड़ के पॉइंट है दोनों केसेस में, तो हम टेन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि पॉइंट जो है वो ख़त्म हो जाए, ठीक। तो यहाँ पे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से मिल जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे बनाने हैं इसके फैक्टर, फैक्टर बनाने हैं तो फैक्टर पे भी मैंने अलग से वीडियो डाल रखी है। आप अगर आप लोगों को फैक्टर बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लोग वो वीडियो देख सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यहाँ पे इसके फैक्टर बन जाएंगे आपके पास, देखिए कितना, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास minus sixteen x plus five x minus ten. इन दोनों को प्लस माइनस करने पर इलेवन मिल रहा है और मल्टीप्लाई करने पर जो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर मिल रहा है एट्टी, मतलब वो मिल रहा है। अब इन दोनों में से अगर कुछ कॉमन निकल सकता है तो वो निकाल लो, एक तो एक्स निकल जाना, एक एट निकल जाना, अंदर क्या बच जाना एक्स माइनस टू। यहाँ पे आपको बिल्कुल ऐसी ही ब्रैकेट बनानी है तो यहाँ से आप फाइव कॉमन निकाल लो, अंदर क्या बच जाएगा x minus two, x minus two दोनों में से कॉमन निकल जाएगा, बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बच जाएगा eight x plus five is equal to zero. दो का प्रोडक्ट कब जीरो होता है, इधर first is equal to zero और सेकंड is equal to zero. ये आ गई आपके पास दो वैल्यूज। अब जब भी हम वैल्यूज निकालते हैं तो उसके बाद हम क्या देखते हैं, जो हमारी स्टेटमेंट होती है। स्टेटमेंट देखिए यहाँ पे उसने बोला पॉजिटिव फ्रैक्शन, तो यहाँ पे जो नेगेटिव वाली टर्म है उसको हम निगलेक्ट कर देंगे, उसको हम नहीं लेंगे, ठीक है, is negative है तो therefore x is equal to two. अब फ्रैक्शन हमारे पास क्या है, x by two x plus one, तो एक्स हमारे पास कितना है टू, फर्दर टू, एक्स की वैल्यू कितनी है two plus one, two by four plus one मतलब टू बाई फाइव, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है जी। If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel. अगर स्टिल आपको किसी स्टेप में प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।